विद्यार्थियों, आज हम देख रहे हैं 801 जो सब्जेक्ट है आपका, बाल्यावस्था एवं बाल विकास, Childhood and child development. तो इसके क्वेश्चंस को हम देखेंगे यहाँ पे किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कितने नंबर का ये पेपर रहता है, कितना टाइम आपको मिलेगा। तो ये तीन घंटे का आपका पेपर होता है और इसमें सत्तर नंबर का ये पेपर पूरा पूछा जाता है आपसे। सत्तर में से आपको केवल चालीस परसेंट चाहिए। चालीस परसेंट का मतलब हो गया अगर आप सत्तर का निकाल लें तो ये हो गया आपका अट्ठाईस नंबर, यानी कि आपको अट्ठाईस नंबर चाहिए अगर आप पास होना चाहते हैं तो। केवल पास होने के लिए अट्ठाईस नंबर चाहिए, मिनिमम से मिनिमम अट्ठाईस नंबर आपको लेने होंगे। तो ये सारे के सारे आपको रूल्स ध्यान रखना है। और बता देते हैं आपको कि जो आपके जो क्वेश्चंस हैं वो किस तरह के पूछे जाते हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। जो आपके नोट्स हैं, जो फर्स्ट ईयर के नोट्स थे आपके, हमने बताया था आपको कि समय से पहले आपको लेना होगा, तो ये फोर नाइन नाइन में उपलब्ध थे। अब आपको इसका प्राइस जो देना पड़ेगा वो फाइव नाइन नाइन हो जाएगा। तो आपको अब थोड़ा सा देखना पड़ेगा। सेकेंड ईयर के जो नोट्स थे वो थे आपके फाइव नाइन नाइन के, और ये हो जा रहा है आपका सिक्स नाइन नाइन का। तो ये सारे नोट्स उपलब्ध हैं, इसमें सारे विषय मिलेंगे, ऑल सब्जेक्ट। पहला क्वेश्चन जो अब हम देखते हैं यहाँ पे, परिपक्वता का अर्थ क्या होता है? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, क्रियाशीलता, अभिप्रेरणा, अभिवृद्धि एवं विकास और शारीरिक विकास। परिपक्व मतलब होता है कि आप जो मैच्योर हो जाते हैं। तो ये जी जो चीज़ है ना, इसमें आपको मैच्योरिटी कहाँ दिखाई देगी? जब आपकी अभिवृद्धि हो जाएगी और साथ ही साथ विकास हो जाएगा, यानी कि सौ ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। इसमें किस तरह का क्वेश्चन पूछेगा आपसे, हर तरह का क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। खेल के कार्य हैं, तो खेल का जो कार्य है वो क्या है? शारीरिक स्वास्थ्य का विकास करना, व्यक्तित्व का विकास करना, मूल्यों का विकास करना, यानी कि तीनों चीज़ें सही हैं तो उपरोक्त सभी सही हो जाएगा। खेल में हमारा शारीरिक विकास भी होता है, स्वास्थ्य विकास भी होता है, हमारा व्यक्तित्व विकास भी होता है और हमारे मूल्य विकास भी होते हैं। हम एक दूसरे को समझ पाते हैं खेलों के दौरान। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हो सकते हैं? जो सामाजिक विकास होता है हमारा समाज में रह के होता है, जिसमें हम समाज में रहते हैं तो हमारा समाज भी है उत्तरदायी उसके लिए, विद्यालय भी है और परिवार भी है, यानी कि उपरोक्त सभी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे, बालक के समाजीकरण में सबसे महत्वपूर्ण कारक है। जब बालक का समाजीकरण करते हैं, यानी कि जिस समाज में रहते हैं, तो बालक कहाँ से सीखता है? सबसे ज़्यादा सीखता है अपने परिवार से। तो यहाँ पे जो है सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सबसे महत्वपूर्ण कारक जो होगा वो परिवार हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इसमें पूछा गया दीवा स्वप्न पुस्तक के लेखक कौन है? तो दीवा स्वप्न पुस्तक के लेखक जो है गीजू भाई हैं, तो यहाँ पे सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है इसका।
तो इस तरह से आपके एमसीक्यू पूछे जाएंगे। इसका इंग्लिश वर्जन जो विद्यार्थी इंग्लिश में चाहते हैं इन क्वेश्चंस को, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। मैच्योरिटी मीन्स क्या होता है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता है, ठीक है। इस तरह से नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया, फंक्शंस ऑफ गेम आर, तो development of physical health, personality development, development of values, all of these, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these. Next जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, factors influencing social development are, तो यहाँ पे सोसाइटी, स्कूल एंड फैमिली, ये सारे के सारे हैं, तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे, main important factor in socialization of child is, तो वो होता है फैमिली, परिवार हमारा, तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Who is the author of book Diva Swapna, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा गिजू भाई, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, यहाँ पे आपके खाली स्थानों की पूर्ति करनी है, तो यहाँ पूछा गया है प्रतिभाशाली बालकों की बुद्धि लब्धि होती है, जो प्रतिभाशाली बालक होते हैं उनकी बुद्धि लब्धि कितनी होती है, ये आपसे पूछा गया है। तो आप आसानी से बता सकते हैं कि उनकी बुद्धि लब्धि जो होती है वो एक से एक सौ चालीस से अधिक होती है। हम कह देंगे एक सौ चालीस से अधिक। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है, दृष्टि बाधित बालकों का खाली स्थान एक शैक्षणिक साधन है, तो क्या है, किसके द्वारा जो अंधे बच्चे होते हैं जो देख नहीं पाते तो वो किसके द्वारा पढ़ते हैं, तो हम बोलते हैं उसको ब्रेल लिपि। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सूक्ष्म गति कौशल विकास की आयु खाली स्थान है, तो सूक्ष्म गति कौशल विकास की आयु जो है दो वर्ष मानी जाती है, तो दो वर्ष हो जाएगा। संवेग का लैटिन शब्द जो है खाली स्थान है, तो संवेग का जो लैटिन शब्द है उसको बोलते हैं इमोवर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, विटामिन सी की कमी से खाली स्थान रोग होता है। बहुत सारे रोग हैं, लेकिन सबसे सिंपल जो नाम है वो हो जाएगा आपका स्कर्वी। यहाँ पर इसका इंग्लिश वर्जन है, जो क्वेश्चन हैं इसका इंग्लिश वर्जन है यहाँ पे। और फिर आ जाइए नेक्स्ट जो क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा आपसे, शैशवावस्था का काल लिखिए। तो शैशवावस्था की काल जो है जन्म से दो वर्ष मानी जाती है, तो यहाँ पे मैंने आंसर लिखा हुआ है। हाथों से संबंधित गायात्मक विकास क्या है, तो हाथों से संबंधित बात कर रहा है, तो हाथों और उंगलियों को आंखों के साथ समन्वय में बैठाना, यानी कि उनको समायोजित करना जो है ये आपकी हाथों से संबंधित गायात्मक विकास होती है, ठीक है।
स्थूल गति के विकास की अवस्था लिखिए, तो स्थूल गति विकास की अवस्था जो है चार से पाँच वर्ष मानी जाती है, ये ध्यान रखना है आपको। झूला घर का उद्देश्य है, तो झूला घर का उद्देश्य जो है काम करने वाली जो भी महिलाएँ होती हैं, माताएँ होती हैं, उनके बच्चों के लिए डे केयर की सुविधा प्रदान करना। वहाँ पे बहुत सारे झूले लगे रहते हैं और वहाँ पे उसकी देखभाल करने के लिए बहुत सारे लोग जो हैं वहाँ पे अपॉइंट किए हुए रहते हैं, मतलब उनकी ड्यूटी रहती है। जैसे कि आप आंगनबाड़ी में देखते तो वहाँ पर जो भी सुविधादाता रहता है वो महिलाएँ रहती हैं, क्योंकि बच्चों का देखभाल करना है। तो छोटे-छोटे बच्चे जो चल नहीं सकते हैं, बोल नहीं सकते हैं, कुछ भी समझा नहीं सकते, तो वहाँ पे झूला घर जो है बनाया जाता है। उस झूला घर में जो है बच्चे वहाँ पे रह सकते हैं आसानी से, और जो माताएँ अपना बाहर काम कर सकती हैं या करना चाहती हैं तो वो वहाँ पे बच्चों को छोड़ के जा सकती हैं। तो ये है इसका काम। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, कैल्शियम की कमी से होने वाले रोगों का नाम लिखिए। तो बहुत सारे रोग्स हैं, आप इसमें जो भी है दो तीन अगर आप लिख देंगे तो भी आप इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट तो आपका रिकेट्स ध्यान रखना है, अर्थराइटिस होता है ये भी है, और फिर उसके बाद में ऑस्टियोपोरोसिस होता है, ये भी रोग है जो है आपका हड्डी से संबंधित है, और हाइपोग्लाइसीमिया ये भी जो है आपका हड्डी से संबंधित है। ये सारे के सारे जो है बचपन में ही होते हैं रोग, ये बाद में नहीं होते हैं। तो ये सारे के सारे जो है आपके रोग जो है बचपन में ही होते हैं, ये ध्यान रखना है। और सारे के सारी चीज़ें जो है कैल्शियम का कमी मतलब हड्डी के विकास संबंधी रोगों से हो सकता है, दांत हो सकता है उसमें आपके हाथ की बोन खराब हो सकती है, या फिर आपका कोई भी मतलब स्ट्रक्चर जो यहाँ पे हड्डी है वो खराब हो सकती है। तो इसका इंग्लिश वर्जन यहाँ पर है जो क्वेश्चंस कुछ पूछे गए हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, समावेशी शिक्षा के दो महत्व लिखना है आपको। समावेशी शिक्षा के क्या महत्व हो सकते हैं? तो शारीरिक दोषयुक्त विभिन्न बालकों की विशेष आवश्यकताओं की सर्वप्रथम पहचान करना, यानी कि जो भी शारीरिक दोषयुक्त हैं, जिसके शरीर में कोई कमी है, उन बालकों की विशेष आवश्यकता क्या है उसको सर्वप्रथम पहचान करना है तथा उसका निर्धारण करना है या निवारण करना है। दूसरी अगर हम बात करें महत्व की, तो बात इसमें आ जाएगी बालकों की असमर्थताओं का पता लगा करके उनके निवारण का प्रयास करना कि बालक किस चीज़ में कमज़ोर हैं। ऐसा नहीं है कि वो शारीरिक रूप से हों, अगर वो मेंटल रूप से भी हैं वो भी चीज़ देखी जाती है। तो उसकी जो भी असमर्थता है उसको देखना, समझना और उसका निवारण करना, ये समावेशी शिक्षा का जो है बहुत ही बड़ा महत्व माना जाता है। और साथ ही साथ समावेशी शिक्षा में जो एक चीज़ और काउंट की जाती है वो होती है समावेशी समावेशी की प्रक्रिया जो है विकलांग और बिना विकलांग दोनों छात्रों के लिए अधिक प्रभावी है, यानी कि दोनों तरह के विद्यार्थी यहाँ पे आराम से पढ़ सकते हैं समावेशी शिक्षा में। खेल की परिभाषा दीजिए, तो खेल की परिभाषाएं बहुत सारी हैं जो कि हमारे नोट्स में उपलब्ध हैं, आपने देखा होगा हमारे नोट्स जिस बच्चों ने ले रखा है तो उसको पता ही होगा।
हारलॉक के अनुसार जो है ये है अंतिम परिणा-, परिणाम का विचार किए बिना, यानी कि लास्ट में क्या आएगा रिजल्ट उसका विचार किए बिना कोई भी क्रिया जो उससे प्राप्त होने वाले आनंद के लिए की जाती है खेल है। यानी कि हमें नहीं पता है कि लास्ट में क्या होगा, अब वो किसी तरह का भी परिणाम हो उसका हमें सोचना नहीं है, लास्ट में क्या परिणाम निकलेगा, तो उसी को खेल कहा जाता है। और ये परिभाषा दी थी हॉरलॉक ने। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये कभी-कभी एमसीक्यू या फिर आपका ब्लैंक स्पेस बन सकता है या वन वर्ड भी बन सकता है कि अंतिम परिणाम का विचार किए बिना कोई भी क्रिया जो उससे प्राप्त होने वाले आनंद के लिए की जाती है खेल है। यह परिभाषा किसने दी थी, तो आपको बताना होगा ये हॉरलॉक ने दी थी। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरस्कार के प्रकार बताइए। तो पुरस्कार के जो प्रकार हैं वो मूर्त है, अमूर्त है, दो तरह के पुरस्कार होते आते हैं आपके। संवेग का अर्थ बताइए। तो संवेग जो है मनुष्य अपनी रोजाना की जिंदगी में सुख दुख भय क्रोध प्रेम ईर्ष्या घृणा आदि करता है, वह ऐसा व्यवहार किसी उत्तेजनावश करता है। नहीं कोई ना कोई तो उत्तेजित हुआ, मतलब उसको किसी किसी ने पिंच मारा होगा, यानी कि पिंच का मतलब है कि किसी से घृणा कर रहा होगा, किसी से ईर्ष्या कर रहा होगा, किसी से क्रोध कर रहा होगा, किसी से प्रेम कर रहा होगा, किसी का भय होगा, किसी का दुख होगा, किसी का सुख होगा, तो उस वजह से उसके अंदर उत्तेजना आ गई होगी। तो इस वजह से जो व्यवहार वो उत्तेजनावश करता है वही उसका संवेग कहलाता है। दबंगता क्या है, तो यहाँ पे बोल सकते हैं स्वयं से कमजोर, यानी अपने आप से कमजोर व्यक्ति को डराने धमकाने की क्रिया या छेड़ना या धमकी देना, गाली देना, आक्रामक रूप से हावी होना या डराना आदि जो है दबंगता कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बाल श्रम का अर्थ बताइए। तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार बाल श्रम से तात्पर्य उस कार्य से है जो 14 वर्ष से कम उम्र के किसी भी व्यक्ति द्वारा जीविका उपार्जन के लिए किया जाता है। यानी कि रोजमर्रा जिंदगी में हम जो काम करते हैं, लेकिन हमारी उम्र जो है 14 वर्ष से कम है, लेकिन हम रोटी कमाने के लिए कोई काम करते हैं, चाहे कहीं भी करें, होटल में करें, कारखाने में करें, किसी बस अड्डे पे करें, किसी रेलवे स्टेशन पे करें, चाहे भीख मांगे, कुछ भी करें, जब हम जीविका उपार्जन के लिए करते हैं, यानी कि खाने के लिए कोई काम करते हैं, जब हमारी उम्र 14 वर्ष से कम है, तो उसी को हम बाल श्रम कहते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, वृद्धि, परिपक्वता और शारीरिक विकास में संबंध बताइए। तो पहला हम बात करते हैं वृद्धि। वृद्धि शरीर के आकार, शरीर की संरचना या शरीर के एक विशिष्ट क्षेत्र के आयाम में परिवर्तन है। वृद्धि क्या होती है? वृद्धि जो है शरीर के आकार में या संरचना में या फिर शरीर के किसी विशिष्ट क्षेत्र में जो है परिवर्तन को हम वृद्धि कहते हैं। वृद्धि मतलब हमारा बढ़ना होता है, शरीर में कुछ भी मतलब बदलाव होता है वो वृद्धि होती है। विकास की बात करें, सभी अंगों का संगठन है जो वृद्धि को उत्पादित करता है। यानी कि विकास क्या होता है, ये सभी अंगों में ही होना चाहिए। तो यहाँ पे ये सभी अंगों का क्या है, संगठन है। परिपक्वता की बात करें तो ये परिपक्वता जो है पूर्ण विकसित होने का मार्ग है, यानी आप पूर्ण रूप से विकसित हो चुके हैं, यानी कि आपकी उम्र जो है अठारह साल से ऊपर हो चुकी है। आप इसमें सब कुछ समझते हैं। क्या समझते हैं? व्यक्ति, आपका व्यक्तिगत और सामाजिक गुणों का उदय होता है। यहाँ पे हम मतलब हम दूसरों से बात करना, किससे कैसा व्यवहार करना है, किससे कितना शांति से व्यवहार करना है, कब क्रोधित होना है, कब क्रोधित नहीं होना है, कब कितना शांत रहना है, किससे कितनी अच्छी बात करनी है, किससे कितनी गंदी बात करनी है, ये जो हमारे गुण आ जाते हैं तो उसी को हम बोलते हैं परिपक्वता, जिसको मैच्योरिटी के नाम से हम जानते हैं। ठीक है। सूक्ष्म गति कौशल की विशेषताएं लिखिए। तो सूक्ष्म गति कौशल की विशेषताएं की बात करें तो सूक्ष्म गति कौशल ऐसा विकास होता है जिसमें बच्चे, बच्चा जो है वस्तुओं को उठाना, पकड़ना और जांच परख करने की क्रियाओं को सीखता है। इसमें बच्चा विभिन्न क्रियाओं को करना तथा उन्हें समन्वित या फिर नियंत्रित करना सीखता है। समन्वित करना मतलब होता है कि उसको समायोजित कर लेता है, वो उसको मतलब देखता है कि यार इस चीज़ को मैं उठा सकता हूँ, नहीं कर सकता हूँ, नहीं कर सकता हूँ तो फिर वो उसको नहीं करेगा। तो समन्वित समन्वित करता है और साथ ही साथ नियंत्रित करता है। सामाजिकरण की प्रक्रिया की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। तो सामाजिकरण की बहुत सारी विशेषताएं हैं जिसमें हमने पांच दी है, यहाँ पे दो चार आप लिख सकते हो। दो नंबर का क्वेश्चन है तो दो तीन भी पॉइंट लिखोगे तो आसानी से क्वेश्चन के आंसर के हिसाब से आपको देना है कि क्वेश्चन कितने मार्क्स का पूछा जाता है। सामाजिकरण सीखने की प्रक्रिया है, सामाजिकरण एक निरंतर प्रक्रिया है, सामाजिकरण की प्रक्रिया सापेक्षिक होती है, साथ ही साथ जो है सामाजिकरण की प्रक्रिया द्वारा संस्कृति का हस्तांतरण होता है, यानी कि मेरी संस्कृति दूसरे लोग सीखते हैं। और सामाजिकरण की प्रक्रिया से स्वयं का उदय होता है, यानी कि हम समाज में जब रहते हैं तो हम खुद को जो है उसके अनुसार और उसके अनुरूप जो है ढालना प्रारंभ कर देते हैं। हम उस समाज की बातों को सीखते हैं, जानते हैं, समझते हैं। इसके बाद मिड का सामाजिकरण का सिद्धांत क्या है। सामाजिकरण का कोई भी आपसे पूछे तो आप इनमें से कोई भी आंसर लिख सकते हैं। सामाजिकरण का मिड का सिद्धांत कहता है, सामाजिकरण वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपने सामाजिक परिवेश में प्रभावी ढंग से कार्य करने के लिए आवश्यक ज्ञान, कौशल और व्यवहार प्राप्त करते हैं। मिड का सामाजिकरण का सिद्धांत स्वयं के विकास में सामाजिक संपर्क के महत्व पर जोर देता है, यानी कि स्वयं का मतलब खुद का, मेरा, आपका, जो भी आप जिस समाज में रहते हैं आपके विकास पे जो है मिड का सिद्धांत ये कार्य करता है। थोड़ा सा ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे पूछा गया है, सही विकल्प आपको देखना है, इसमें है एमसीक्यू। तो बाल्यावस्था की आयु मानी जाती है, हमारा आंसर हो जाएगा बाल्यावस्था की जो आयु मानी जाती है वो छह से बारह वर्ष मानी जाती है। बाल्यावस्था की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। शारीरिक गायात्मक विकास को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है, यहाँ पे पूछा गया, ऑप्शंस दिए गए हैं आपको, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका कि शारीरिक विकास को जो है पोषाहार जो है ये प्रभावित करता है, यानी कि ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, संयोग की, संयोगों की व्यवस्था है, संवेगों, सॉरी, संवेगों की विशेष, विशेषता क्या है? तो संवेग जो होता है, ये संवेग कहाँ से आता है आपका? संवेग जो आता है ये आता है आपका बौद्धिकता के अभाव के द्वारा, मतलब आपकी बौद्धिकता कितनी है उसके ऊपर। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। कूले का सिद्धांत है, तो कूले का सिद्धांत कौन सा है ये आपको बताना है। तो कूले का सिद्धांत जो है वो सामाजिकरण का सिद्धांत है, यहाँ पे ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, बस ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बता रहा हूं मैं। राष्ट्रीय बाल अधिकार सुरक्षा आयोग की स्थापना हुई, राष्ट्रीय बाल अधिकार सुरक्षा आयोग की स्थापना जो की गई थी वो की गई थी 2007 में। यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह से जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो देख सकते हैं, ये सारे क्वेश्चंस वही हैं, बस मैंने आंसर्स ऊपर बता दिए हैं, तो आप उसको जो है चेक कर सकते हैं, अपने आंसर्स मिला सकते हैं। अब आ जाइए आपके जो रिक्त स्थान की पूर्ति बनती है वो किस तरह क्वेश्चंस बनते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के शोधकर्ता हैं, तो क्या है? जीन पियाजे। तो यहाँ पे जो है आपका आंसर हो जाएगा। कभी-कभी जो है ऑप्शन नहीं दिए जाते हैं। बालक का चारित्रिक विकास माता पिता पर निर्भर करता है। चरित्र कैसा होगा वो माता पिता के ऊपर ही डिसाइड होता है। जैसा मैंने बताया आपको eight four six nine zero double two five six eight ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है, eight four six nine zero double two five six eight ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इस पे आप नोट्स के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। अब आपके जो नोट्स थे वो फोर नाइन नाइन के थे, अब फर्स्ट ईयर के नोट्स जो है फाइव नाइन नाइन के हो चुके हैं। तो अब आपको पेमेंट थोड़ा सा एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। अब वो आपकी समस्या है, क्योंकि इससे पहले आपको बहुत ही पहले अल्टीमेटम दे दिया गया था कि आप जब नोट्स लेंगे तो आपको कम से कम लोएस्ट प्राइस में दिया जाएगा। अगर आप थोड़ा सा देर करते हैं तो आपके प्राइसेस हाइक हो जाएंगे। तो अभी फाइव नाइन्टी नाइन में आपके नोट्स उपलब्ध हैं, ठीक है। और जो सेकेंड ईयर के नोट्स थे वो थे फाइव नाइन नाइन में, अब जो है वो नोट्स हो गए हैं सिक्स नाइन नाइन, ठीक है। सभी में हंड्रेड रुपीज़ का जो है आकलन बढ़ा दिया गया है। और साथ ही साथ जो बच्चे अभी नोट्स वो लेंगे तो ये भी pdf आपको मिलेगी। जो बच्चे फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनको ये pdf भी मिलेगी जो आप ये pdf देख रहे हो। स्थूल गति कौशल के विकास की अवस्था खाली स्थान वर्ष होती है, तो जन्म से पाँच वर्ष होती है, ध्यान रखना है आपको। खाली स्थान बालक के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक है, तो अभी अभी हमने बताया था बालक के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक जो है परिवार है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट है। बाकी समाज भी है, फिर विद्यालय भी है, लेकिन यहाँ पे परिवार जो है सबसे महत्वपूर्ण माना जाएगा। खाली स्थान बाल श्रमिक बनने का मुख्य कारण है, तो क्या चीज बनाता है बाल श्रमिक? भाई बच्चे मजदूरी क्यों करते हैं? तो गरीबी की वजह से, तो गरीबी जो है इसका आंसर हो जाएगा। मैंने यहाँ पे जो है इसके आंसर्स को इंग्लिश में भी लिख दिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोह तत्वों की कमी से होने वाले रोग का नाम बताइए। उसको बोलते हैं एनीमिया, यानी कि आपके अंदर आयरन की कमी है तो आपको एनीमिया हो जाएगा, खून की कमी हो जाएगी। सामाजिकरण की परिभाषा लिखिए। सामाजिकरण की मैंने परिभाषा बहुत पहले एक बताई थी, अब दूसरा परिभाषा बता रहा हूँ। प्रोफेसर ग्रीन ने क्या कहा है, सामाजिकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बच्चा अपनी संस्कृति सांस्कृतिक विशेषताओं, आत्म और व्यक्तित्व को प्राप्त करता है, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई भी डेफिनेशन आपको याद रखना है। सामाजिकरण की परिभाषा पूछी जाती है हमेशा, हर बार पूछी जाती है। थोड़ा सा संयम रखना है और धैर्य से सारी चीज़ें पढ़ें, नोट्स को अच्छे तरीके से तैयार करें। जिन बच्चों ने नोट्स ले लिए ना, मैं ये बोलूँगा कि केवल एक विषय पढ़ करके आप मत सोचिए कि मैंने तुर्रम खाम बन गया हूँ या फिर मैं तो अभी मेरिट में आ जाऊँगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जब तक आप सारे विषय को नहीं पढ़ोगे, जब तक आप जो है अधूरे रह जाओगे। तो आपको सारे विषय पढ़ने होंगे जितने भी नोट्स आपने लिए हैं। और हमारे नोट्स जो हैं इमीडिएट पहुंचते हैं, जैसे ही आपने पेमेंट किया इमीडिएट आपके नोट्स पहुंच जाते हैं। आज तक एक भी बच्चे का शिकायत नहीं है कि सर हमारे पास नोट्स ही नहीं पहुंचे, हमने आपको पेमेंट कर दिया है। एक सेकंड में नहीं लगता है कि उन्होंने पेमेंट किया नहीं कि हमने नोट्स भेजे नहीं, बस इतना ही समय हमारे पास होता है। और हर बार हम जो है आपको यही चीज़ बताते हैं, अगर नोट्स से आप प्रिपेयर करना चाहते हैं तो नोट्स से प्रिपेयर जरूर करिए, लेकिन जो वीडियोज़ आते हैं उन वीडियोज़ को भी देखिए। पैरों से संबंधित गायात्मक विकास का उदाहरण लिखिए। तो पैरों से संबंधित क्या हो सकता है, जो है चलना है, दौड़ना है, कूदना, ये सारे के सारे जो है गायात्मक विकास है उसके। सूक्ष्म गति कौशल का क्या आशय है, तो इसको आशय को स्पष्ट करना है, आशय की बात कर रहा है यहाँ पर। तो आशय होता है सूक्ष्म गति कौशल में छोटी मांसपेशियां सक्रिय होती हैं, जैसे आंख, कलाइयां, उंगलियों पर नियंत्रण करना इत्यादि। बस इतना लिखना है। एक एक नंबर का क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पर। साक्षात्कार का एक प्रकार बताइए। साक्षात्कार के बहुत सारे प्रकार हैं, ठीक है, बहुत सारे प्रकार हैं, जिसमें आपका डायग्नोस्टिक एवोल्यूशन है और सेलेक्टिव एवोल्यूशन है, समष्टि एवोल्यूशन है। तो ये सारे के सारे साक्षात्कार के प्रकार हैं। बाकी मैं और भी बता दूंगा आगे चलते हुए, ठीक है। आगे चलिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, यहाँ पे मैंने इंग्लिश में भी लिख दिया है। अब जैसे देखिए साक्षात्कार की बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए शोध साक्षात्कार होता है जिसको रिसर्च इंटरव्यू कहा जाता है। उसके अलावा निदानात्मक साक्षात्कार होता है जिसको डायग्नोस्टिक इंटरव्यू कहते हैं। चयन साक्षात्कार होता है जिसको सिलेक्शन इंटरव्यू कहते हैं। तो ये साक्षात्कार के प्रकार हैं, इनको थोड़ा सा याद रखना है आपको, ठीक है। ये साक्षात्कार के प्रकार है। क्वेश्चन नंबर फाइव का जो है ये आंसर है। समान प्रतिमान का दृष्टिकोण क्या है? तो समान प्रतिमान का दृष्टिकोण यह दर्शाता है कि सभी जीवों का विकास अपने समान प्रतिमान के रूप में ही होता है। जैसे गधे के सर पर सींग नहीं होते हैं तो किसी भी गधे के सर पर सींग नहीं मिलेंगे। शेर का बच्चा कभी घास नहीं खाता तो कोई भी शेर का बच्चा हो, चाहे किसी भी देश में चले जाओ, वहां से शेर का बच्चा घास नहीं खाएगा। मनुष्य के तीन कान नहीं होते तो आप कहीं भी देखिए, किसी को भी उठा के देखिए, उसके हाथ पैर उंगलियां अलग मिल जाएंगी आपको। तीन की जगह छः, छः की जगह आठ, आठ की जगह दस, दस की जगह बारह भी मिल सकती हैं, लेकिन मनुष्य के तीन कान आपको अभी तक नहीं मिले हैं और ना ही मिलेंगे फिलहाल। तो प्रतिमान प्रतिमान समान समान प्रतिमान जो है ये कहता है। बाकी आगे आने वाले समय में तो कुछ भी हो सकता है, जैसे आप देखते ही हैं।
सूक्ष्म गति कौशल की कोई दो विशेषताएँ लिखिए। तो सूक्ष्म गति कौशल शरीर में छोटी मांसपेशियों का उपयोग करता है, ठीक है। सूक्ष्म गति कौशल का उपयोग सटीक और उच्च स्तर के नियंत्रण के लिए किया जाता है और सूक्ष्म गति कौशल के बाद ठीक मोटर कौशल विकसित होते हैं। तो ये सारे के सारी विशेषताएँ हैं, इन विशेषताओं को आप लिख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, उच्चारण दोष के कोई दो कारण लिखिए। तो पारिवारिक तथा सामाजिक वातावरण का प्रभाव हो सकता है कि भाई वहाँ पे बोलने वाला ही सही नहीं बोलता होगा तो बच्चा वैसा ही सीखेगा। उच्चारण में असावधानियाँ हो, यानी कि आप कुछ बोल रहे हो लेकिन आपको कोई टोक नहीं रहा है। और वर्णों का गलत उच्चारण, जब स्कूल में आपको सिखाया जा रहा है तो लेकिन आप वर्ण सही नहीं बोल रहे, लेकिन उच्चारण आप कर रहे हैं और वहाँ पे अध्यापक जो है या शिक्षक जो है वो ध्यान नहीं दे रहा है। अक्षरों और मात्राओं का ज्ञान का अभाव हो सकता है, तो ये सारे के सारे दोष इसमें काउंट किए जा सकते हैं। आत्म प्रेम से क्या आप समझते हैं या आप क्या समझते हैं? तो जॉनसन के अनुसार जो है क्या कहते हैं, आत्म प्रेम एक ऐसी आंतरिक वस्तु है जो किसी व्यक्ति को स्वयं के व्यक्तित्व को प्रेम करने के लिए प्रेरित करती है। इसमें ज्ञानात्मक, भावात्मक, व्यवहारात्मक पहलुओं का समायोजन हो सकता है। क्यों कि व्यक्ति अपने आप से कितना प्रेम करता है, जैसे कि मैं अपने आप से प्रेम करता हूँ, वाकई में मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने आप से प्रेम करता हूँ, सबसे ज़्यादा मैं अपने आप से प्रेम करता हूँ, फिर बाद में किसी और से प्रेम करता हूँ। तो अगर आप अपने आप से प्रेम करना सीख जाओगे तो आप, आप समझ जाओ कि आप जो है सही रास्ते पे पहुँच चुके हो। लेकिन किसी दूसरे के प्रेम में पड़ गए तो <laughs> बंटाधारी तो होगा आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शिक्षा में संयोग के क्या लाभ है? तो शिक्षा में संयोग की प्रक्रिया से ज्ञान का ब, बा, बराबर तथा सभी दिशाओं में आदान प्रदान होता है। ये बराबर है, ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान रखना, बराबर तथा सभी दिशाओं में आदान प्रदान होता है। शिक्षा में संयोग द्वारा समान लक्ष्य की प्राप्ति की दिशा को वेग मिलता है, यानी कि वेलोसिटी मिलती है। भाई कि हम जब शिक्षा में संयोग करते हैं तो हमारी क्या लक्ष्य की प्राप्ति है, जैसे हम आईएएस बनना चाहते हैं, आईपीएस बनना चाहते हैं, हम deled परीक्षा पास, पास करना चाहते हैं, सीटेट करना चाहते हैं, एमपीटेट करना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं, अगर हम उसका सहयोग करें, यानी शिक्षा में अभी जो आप एग्जाम देने जा रहे हैं उसमें भी आप अपना सहयोग डालें तो आराम से आपको कोई रोक नहीं पाएगा। अस्सी नब्बे परसेंट तो यूँ चुटकियों में निकाल लोगे। बस वही है, आपके पास समय नहीं है या फिर आप किसी परेशानी से जूझ रहे हैं, कुछ पारिवारिक समस्याएँ हैं, कुछ अपने दैनिक समस्याएँ हैं, तो वो समस्याओं का वो तो कोई जवाब नहीं है, वो तो अपने आप पे ही कंट्रोल करना पड़ेगा, या फिर अपना समय निकालिए, खाने का समय कम करिए या फिर सोने का कम समय कम करिए, इस तरह से कुछ ना कुछ सहयोग आपको करना होगा अपने दैनिक दिनचर्या में, तब जाके आप जो है शिक्षा में सहयोग के लाभ प्राप्त कर सकते हैं और अपना एग्जाम भी आसानी से पास कर सकते हैं। शिक्षा में सहयोग जो है भारतवर्ष में शिक्षण विकास को प्रोत्साहित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो इस तरह से कुछ क्वेश्चंस का आंसर लिख सकते हैं। दो नंबर में दो पॉइंट भी लिख दोगे ना, पूरे नंबर मिलते हैं।
बाल श्रम क्या है? तो बता दिया है मैंने अभी बाल श्रम। बाल श्रम देखो, अब दूसरी डेफिनेशन बता रहा हूँ। सरकार द्वारा निर्धारित आयु सीमा से कम उम्र के बच्चों से कार्य करवाना बाल श्रम कहलाता है। बाल श्रम के अंतर्गत पाँच से चौदह वर्ष तक के बच्चों को शामिल किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बताई थी और ये बात मैंने फिर दोबारा बताई है। कई तरह के जो क्वेश्चंस है ना, जिनके मैं आंसर्स मैं आपको अलग अलग तरीके से देता रहता हूँ, तो आपको जो भी अच्छा लगता है उसको याद कीजिए। छः से आठ वर्ष आयु वर्ग के बालकों के लिए शैक्षिक कार्यक्रम लिखिए और इसी में एक और ऑप्शन भी दिया गया है, स्थूल गति कौशल की विशेषताएं लिखिए। स्थूल गति कौशल में बड़ी मांसपेशियों का उपयोग करते हैं। सूक्ष्म गति की बात नहीं हो रहा है, स्थूल गति की बात हो रही है यहाँ पर। स्थूल गति कौशल को शरीर के किसी भी हिस्से में शक्ति समन्वय प्रक्रिया समय बढ़ाने के लिए किया जाता है और आमतौर पर स्थूल गति कौशल सामान्यतः सूक्ष्म गति कौशल से पहले विकसित होते हैं। फिर से आपका जो क्वेश्चंस बनते हैं, इसमें शैशवावस्था की आयु जो मानी जाती है वो कब होती है? शैशवावस्था की बात हो रही है, बाल्यावस्था की नहीं है। मैंने उससे ऊपर क्वेश्चन देखा था तो वो बाल्यावस्था की थी। शैशवावस्था की आयु जो मानी जाती है वो पाँच से सॉरी जन्म से पाँच वर्ष मानी जाती है। पैरों से संबंधित गायात्मक विकास, पैरों से संबंधित, पैर से क्या कर सकते हैं? दौड़ सकते हैं, सीढ़ी चढ़ सकते हैं, कूद सकते हैं, यानी कि उपयुक्त सभी सही आंसर है। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर सही हो जाएगा, यहाँ पे भी ये आंसर सही है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें क्या पूछा गया है? पूर्ण भाषाई संप्रेषण। पूर्ण भाषाई संप्रेषण मतलब शिशु का बड़बड़ाना, ठीक है, और शिशु के हाव भाव दोनों ही इसमें होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ए और बी दोनों ही हो जाएंगे, तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। और कुछ बच्चे अभी लेट जुड़े हैं तो बता दूं, eight four six nine zero double two five six eight ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है जिस पे आप नोट्स की प्राप्ति कर सकते हैं। आपके नोट्स जो हैं अब फाइव नाइन्टी नाइन में उपलब्ध हैं, पहले ये फोर नाइन्टी नाइन में उपलब्ध थे, अब ये नहीं है, ठीक है। तो फाइव नाइन्टी नाइन में आप सारे सब्जेक्ट ले सकते हैं जो भी आपको सब्जेक्ट चाहिए, और ये pdf भी आपको जो है वहाँ पर मिलेगी। ये pdf जो आप देख रहे हैं ये भी pdf आपको इस आंसर के साथ में, जैसा मैंने यहाँ पे ये कुछ लिख दिया ना, ये सारा ऐसा का ऐसा मिलेगा आपको, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं मिलेंगे आपको। सामाजिक परिवर्तन का कारक है, सामाजिक परिवर्तन का कारक जो है कौन सा होता है? देखो सामाजिक परिवर्तन धर्म से भी होता है, शिक्षा से भी होता है, समाज से भी होता है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इसमें से कोई नहीं है। क्यों नहीं है? देखो सामाजिक परिवर्तन जब भी होगा जब धर्म होगा, शिक्षा होगी और समाज होगा। तो यहाँ पे कारक पूछा गया है, ठीक है, तो ये कारण है, कारक नहीं है। तो कारक और कारण में थोड़ा सा आपके deled में थोड़ा सा अंतर स्पष्ट किया गया है, तो इसमें से कोई नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा। सामाजिक परिवर्तन का कारक इसमें से कोई नहीं है। नेक्स्ट जो है बाल अधिकारों के हनन को रोकने के लिए विभाग है, तो देखो महिला एवं बाल विकास विभाग ये भी बाल अधिकारों को हनन को रोकता है। श्रम कल्याण विभाग ये भी बाल अधिकारों के हनन को रोकता है। समाज कल्याण विभाग भी बाल अधिकारों के हनन को रोकता है। अर्थात यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सभी के सभी इसमें शामिल हैं। यहाँ पे ये आपके इंग्लिश में क्वेश्चंस हैं, इन इंग्लिश में क्वेश्चंस को आप जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो देख सकते हैं। आंसर्स मैंने ऊपर बता दिए हैं। कई बार जो क्वेश्चंस हैं आपके चेंज कर दिए जाते हैं, जिससे कि लास्ट ईयर चेंज किया गया था।
की जोड़ी बनाइए। तो एकीकरण का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये एकीकरण का सिद्धांत जो है ये विकास का सिद्धांत है, ठीक है। दिया था नहीं दिया था वो बात बहुत ही रेयर पूछी जाती है क्योंकि आपके बुक में है नहीं है। तो एकीकरण का सिद्धांत क्या है? विकास का सिद्धांत है। बाल विकास का क्षेत्र जो है वो कैसा होता है? विशिष्ट बालकों का अध्ययन करना होता है। चित्र बनाना जो है कैसा होता है? ये सूक्ष्म गति कौशल में आता है। इसी तरह से ध्वनि संकेत जो है वो अशाब्दिक संप्रेषण है, यानी कि ध्वनि से हम कुछ बोलेंगे लेकिन किसी को समझ में ना आए तो ध्वनि संकेत जो है उसमें कहलाता है। और रक्तहीनता के कारण जो है, रक्तहीनता जो है उसका कारण जो है लौह तत्व की कमी होती है, जिसको एनीमिया के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसका ये आंसर हो गया। इस तरह के आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। कॉलम ए से कॉलम बी को मिलाइए और थोड़ा सा ध्यान रखना है इसमें। सबसे पहले तो आपको जो आता हो देखिए कि कौन सा इसमें से किससे मैच हो जाएगा, उनको मैच करते जाइए, ऑटोमेटिकली सारे मैच हो जाएंगे, ये ध्यान रखना है। कल्पना शक्ति में तीव्रता लाने वाली अवस्था का नाम जो है शैशव अवस्था होती है। हाथों से संबंधित गायात्मक विकास का एक उदाहरण जो है हाथों से संबंधित, हाथ से क्या कर सकते हैं? गिलास, चम्मच, भोजन, गेंद, ये सारे के सारे हाथों से संबंधित है। तो ये हो गया हमारा कि हाथों से संबंधित गायात्मक विकास क्या हो सकते हैं कि गिलास पकड़ना, चम्मच पकड़ना, भोजन करना, गेंद से खेलना। स्थूल गति कौशल का नाम लिखिए। स्थूल गति मतलब होता है कि आपका रेंगना, कूदना, दौड़ना जो अपने पैरों के हिसाब से हो सकता है। सामाजिकरण की कोई एक परिभाषा, सामाजिकरण की परिभाषाएं मैंने दो दी हैं आपको अभी अभी, तो दोनों में से जो भी आपको अच्छा लगता है याद कीजिएगा। एक परिभाषा आपसे पूछता है, कभी-कभी किसी के हिसाब से भी पूछ सकता है। कैल्शियम की कमी से होने वाले रोगों के नाम मैंने बताया था अभी अभी थोड़ी देर पहले, कैल्शियम की कमी से होने वाले रोगों के नाम बारे में पूछता है, और आपका विटामिन सी की कमी से होने वाले रोगों का नाम पूछता है। तो इसमें ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, ठीक है, लंबाई नहीं बढ़ सकती है, हृदय रोग हो सकता है, ब्लड प्रेशर हो सकता है। साथ ही साथ जो है मैंने आपको ऊपर बताया था कुछ रोग, उनको भी थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको। तो इस तरह के रोग होते हैं। आगे जो क्वेश्चन पूछा गया, बौद्धिक रूप से भिन्न बालकों के प्रकार लिखिए। तो बौद्धिक रूप से जो भिन्न बालक हैं उसमें आ जाता है मानसिक रूप से पिछड़े हुए बालक, शैक्षिक रूप से पिछड़े हुए बालक और प्रतिभावना या प्रतिभावान रूप से पिछड़े हुए बालक और सृजनात्मक रूप से पिछड़े हुए बालक। तो यहाँ पे चार तरह के हम बालकों की पहचान कर सकते हैं। आधे आधे नंबर मिलकर दो नंबर आपको यहाँ पे दे देगा। सूक्ष्म गति कौशल से क्या आशय है? अभी हमने बताया था कि क्या होता है, लेकिन यहाँ पे आशय पूछा है। तो सूक्ष्म, सूक्ष्म गति कौशल जो है क्या होता है? सूक्ष्म गति कौशल में हाथ, कलाइयाँ, उंगलियां, पैरों, पैर की उंगलियां, होंठ और जीभ की छोटी गति शामिल होती है। इसमें छोटे-छोटे गतियां होती हैं, इसमें छोटी मांसपेशियों का समन्वय को शामिल किया जाता है। हकलाना क्या होता है? तो हकलाना एक भाषण विकार है, यानी कि हम बोलते हैं वही जो है एक विकार हो जाता है, तो उसी को हम हकलाना कहते हैं। जो ध्वनियों को दोहराने या लंबे समय तक बढ़ाने और बोलने में रुकावट के कारण होता है, यानी कि हम किसी चीज़ को अ, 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 आ, आ, आओ, तो ये लंबे समय तक बढ़ाना हो गया, और रुकावट भी हो गया कि हम इसमें आ, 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 कर रहे हैं, तो इस तरह से हकलाना होता है, ठीक है। या फिर हम यहाँ पर और भी बता सकते हैं, डेफिनेशन जो मैं लिखी है, हकलाना एक ऐसी स्थिति है जो बोलने से संबंधित मांसपेशियों के नियंत्रण को बाधित करती है, इससे आपकी बातचीत जो है उसका प्रभाव जो है प्रभावित होता है। तो आप दोनों में से कोई भी डेफिनेशन लिख सकते हैं आसानी से, जो ये आंसर आपका हो जाएगा। अच्छा, संवेग के बारे में कभी-कभी आपसे पूछता है, थोड़ा सा अलग, कभी-कभी बड़ा आ जाता है क्वेश्चन, संवेग क्या है, संवेग को समझाइए। तो संवेग जो है अंग्रेजी के शब्द इमोशन से लिया गया है, ठीक है। इमोवर जो है इसको कहा गया है कि किससे बना हुआ है, तो इमोवर अभी मैंने आपको बताया था कुछ दिन पहले, सॉरी कुछ समय पहले, तो ये इमोवर से बना हुआ है, ठीक है। उसके अलावा जो है संवेग की परिभाषाएं बहुत सारी हैं जो अलग-अलग लोगों के द्वारा दी गई है। यहाँ पे यंग ने कुछ और परिभाषा दी है, ठीक है। इस तरह से टीपी नन ने कुछ परिभाषा दी है, और फिर उसके बाद में जो है यहाँ पे वुडवर्थ ने कोई और परिभाषा दी है, ईवर ने कोई और परिभाषा दी है, साथ साथ जो है जर्सिल्ड ने कोई और परिभाषा दी है। संवेग की विशेषताओं की बात करें तो इस तरह के कुछ क्वेश्चंस जो है आपको देखने को मिलेंगे, संवेग की विशेषताएं क्या है, ठीक है। और मैं इनको हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा समझ में रहे। देखिए के अनुसार क्या होगा, के अनुसार क्या होता है, ये अभी मैं अपने नोट्स के उसमें डलवा देता हूँ। ये नोट्स जब आप लेंगे तो उसमें ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो मिल जाएंगी आपको, ठीक है। तो इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। और इन इन सारी डेफिनेशंस को आपको याद रखनी है क्योंकि इसका एमसीक्यू भी बन सकता है। ये संभावनाओं से संबंधित व्यक्तित्वता और तीव्रता, साथ ही साथ व्यापकता, स्थानांतरण, संवेगात्मक संबंध, सुख और दुख की भावना और बाह्य शारीरिक परिवर्तन, आंतरिक शारीरिक परिवर्तन, बाह्य हो गया, आंतरिक हो गया, व्यवहार में परिवर्तन, मानसिक तनाव, चिंतन और स्थिरता की प्रवृत्ति, ठीक है, और क्रियात्मक प्रवृत्ति का होना। तो ये सारे कुछ पॉइंट्स हैं जो संवेग के रूप में पूछे जाते हैं, जो कि मैंने यहाँ पे इस नोट्स के माध्यम से आपको थोड़ा सा बताया है। यहाँ पे हमने कुछ मैक्सिमम जो जिस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं कि भैया इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, अगर आपने इस वीडियो को देखा है, समझा है, थोड़ा सा जानने का प्रयास किया है, तो क्वेश्चन का कोई पैटर्न नहीं है। आपसे फिलअप्स पूछ सकता है, आपसे एमसीक्यू पूछ सकता है, आपसे वन वर्ड पूछ सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपके ऊपर बिल्कुल भी प्रभावित नहीं करती है कि आपसे फिलअप्स कितने पूछे जाएंगे। हो सकता है मैचिंग पूछ ले, जैसे कि आपने मैचिंग अभी देखा, तो इस तरह के क्वेश्चंस जो है आपसे पूछे जाएंगे। और सारे क्वेश्चंस मैंने करा दिए हैं, आपने अगर वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले जाइए वापस से सारे वीडियोस देखिए, उनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं जो मैंने नोट्स दिए हैं, वहाँ से देखिए आप, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं। और ये पिछले तीन साल के क्वेश्चंस पेपर्स के जो सॉल्यूशन आपने देखे हैं, जो इस तरह का है ये पेपर आपका बनता है। अगर आप थोड़ा सा अपने आप को संभल सकते हैं या फिर नहीं संभाल सकते हैं तो अभी भी जो नोट्स आपने लिए हैं, जो वीडियोस आपने देखे हैं, उनको प्रिपेयर करिए, आप बेहतरीन रिजल्ट जो है प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन समय से पहले कीजिएगा, आपको जो है जितना फ़ायदा मिलना है वो मिल जाएगा। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ बेहतरीन सीखा होगा। आने वाले समय में आपको जो है और भी वीडियोस देखने को मिलेंगी। बस आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए। इच्छा हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, अन्यथा नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे जब हम बात कर लेंगे इस बातों को। और यहाँ पर जो है आप जितने भी नोट्स देख रहे हैं ना, ये सारे नोट्स जो है आपको pdf के माध्यम से, अब जब आपका प्राइस हाइक हो चुका है तो ये pdf भी आपको मिलने वाली है। तो ये pdf को हमने इसको इंक्लूड कर दिया। अब आपके प्राइसेस हाइक हो चुके हैं तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप पेमेंट करेंगे तो ये सारे pdf आपको मिलेंगे जो आपने अभी अभी देखा है। Thank you very much, have a good day.